अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को KNOWLEDGE 4 INDIAN. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Synertab Tablet के बारे में। इस टैबलेट के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करते हैं तो ये दो सौ पचहत्तर रुपये में आपको दस टैबलेट मिलती हैं और प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है। तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। और ये जो है Pharmed लिमिटेड वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको खरीद सकते हो या फिर आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इस Synertab में क्या क्या है। तो देखिए इसमें है एन एसिटिल ग्लूकोसामीन जो कि रहेगा टू हंड्रेड एम जी में। इसके अलावा इसमें है सिलीमैरिन जो कि डेढ़ सौ एम जी में रहेगा, इसको आप मिल्क थीसल नाम से भी जानते हो। इसके अलावा इसमें है विटेनिया सोमनीफेरा एक्सट्रैक्ट जो कि नाइन्टी एम जी में रहेगा, इसको आप अश्वगंधा भी बोलते हो। इसके अलावा इसमें रहेगा वोसवेलिया सेरेटा जिसको आप सलाकी लोबान भी बोलते हो और ये रहेगा नाइन्टी एम जी में। इसके अलावा इसमें जिंजर है जिसको आप अदरक बोलते हो, ये रहेगा ट्वेंटी फोर एम जी में। करक्यूमा लोंगा है जो कि एट्टीन एम जी में रहेगा और इसको आप हल्दी भी बोल सकते हो। अब हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो देखिए ये जो मेडिसिन है मेनली बनाई गई है आपके जोड़ों के लिए। अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है या फिर मैं बोल सकता हूँ कि आपके जोड़ों के हेल्थ के लिए, ख़ास तौर से घुटने का जो जोड़ होता है उसके लिए। अब जैसे कि आपके जोड़ों में swelling आ गई है या फिर घुटने में swelling आती है, सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन आ जाता है, तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो, उस टैबलेट को आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अब जो है इसकी प्रॉपर्टीज़ एंटीऑक्सीडेंट भी होती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है, फ्री रेडिकल डैमेज से भी ये मेडिसिन बचाती है। तो अब देखिए आपके जोड़ों में काफ़ी कई बार आपने देखा होगा कि दिक्कत होती है या कई बार जो है आपके जोड़ सही तरीके से काम नहीं करते हैं, ख़ासतौर से घुटने से आवाज़ आती है या फिर आप जब भी मोड़ते हैं तो कट-कट की आवाज़ आती होगी, तो कहीं ना कहीं आपके घुटनों में प्रॉब्लम है या फिर आपका जो घुटने का ग्रीस होता है जिसको आप ग्रीस बोलते हो, अब इस ल्यूब्रिकेंट को जो है आप synovial fluid बोलते हैं। अब ये जो सिनोवियल या synovial fluid होता है, इसकी कमी के कारण भी आपके घुटनों से आवाज़ आती है। अब इस कंडीशन में ये काफ़ी फ़ायदेमंद ये जो है मेडिसिन होती है। इसके अलावा जो है अगर आपके घुटनों के जो लिगामेंट हो गए उनमें दिक्कत है या इंजुरी हो गई है तो उस कंडीशन में ले सकते हैं। ये cartilage बनाने के लिए भी काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है। और आपको अगर arthritis गठिया की बीमारी है या फिर गाउट है तो उसमें ले सकते हैं। तो मेनली ये जो है जोड़ों के लिए बनाई गई है और ख़ास तौर से जो घुटने होते हैं, हमारा नी होता है, अगर आपके घुटने में कोई भी प्रॉब्लम है, घुटने से आवाज़ आना, दर्द होना, बहुत सारी जो प्रॉब्लम होती है, swelling आ जाना, उस कंडीशन में काफ़ी फ़ायदेमंद होती है ये Synertab Tablet. अब देखिए ये आपको बात समझ में आ गई है कि ये जो है मेनली जॉइंट के लिए है, खासतौर से घुटने के लिए। अब इसके अलावा अगर आपके शोल्डर के जॉइंट में, हिप्स के जॉइंट में या हाथों के जॉइंट में या जो पैर होते हैं उनके जॉइंट में भी कोई दिक्कत है, तब भी ये मेडिसिन अच्छी तरीके से काम करती है। तो अगर हम एक लाइन में बोलें तो अगर आपके जोड़ों में दर्द है या मूवमेंट, जब आप मूवमेंट करते हैं जोड़ों में जब दिक्कत होती है, आवाज़ आती है, तो उस कंडीशन में ले सकते हैं। और एक एज के बाद जो है इस टाइप से प्रॉब्लम होती है तो उस कंडीशन में ज़रूर इस मेडिसिन को आप ले सकते हैं। अब डोज के बारे में बात करें तो एक टैबलेट आपको सुबह शाम लेना है, मतलब एक दिन में दो बार तक ले सकते हो। और ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो आप केवल एक दिन में एक बार भी इसको लेकर देख सकते हैं। और इसको कुछ भी खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा, सिंपल पानी के साथ लेना होता है। और आप चाहें तो इसको दूध के साथ भी ले सकते हैं। मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और प्रेग्नेंट लेडी को भी ये नहीं लेना है, लेना है तो डॉक्टर की सलाह से। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट में शरीर में खुजली हो सकती है, रैशेस आ सकते हैं, पेट खराब हो सकता है, ये कुछ इसका साइड इफेक्ट है। लेकिन इधर अगर आपको डायबिटीज़ है, आप डायबिटिक पेशेंट है तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, या फिर इकोस्पोरिन वगैरह मेडिसिन खाते हैं तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर से सलाह ले लें तो बेहतर रहेगा इसको लेने से पहले। आप कोई दूसरी मेडिसिन आप ले रहे हैं तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं तो बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन इस टाइप से कोई आप घुटने की मेडिसिन ले रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको नहीं लेना, या फिर आप कैल्शियम की ले रहे हैं तो उसके साथ ले सकते हैं, या कोई दूसरी भी ले सकते हैं। लेकिन अब जिसमें ये जो इंग्रेडिएंट हैं जैसे कि ग्लूकोसामाइन है इसमें, ये सब आप जो है ऊपर से और दूसरी कोई मेडिसिन ना लें, नहीं तो ओवरडोज भी हो जाता है। आप कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर। आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देखें और इसको जो है आप लंबे समय तक भी ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से। अब फ़ायदा कब तक मिलेगा तो देखिए एक महीना आप इसको लेके देखिए, एक महीने बाद आप देखिएगा कि आपको कुछ ना कुछ जो है आपके जोड़ों में या घुटनों में फ़ायदा मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये मेडिसिन लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा ऑयली, ज़्यादा मीठा, ये सब नहीं खाना, ये सब आपके हेल्थ के लिए बेकार होता है। आपको हेल्दी डाइट लेना है और एक हेल्दी लाइफ रखना है और आप जो है अच्छा खाना खाइए, ओमेगा थ्री फैटी एसिड वाला भी खाना खाइए, वो भी अच्छा होता है जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। और ज़्यादा मोटापा है, वज़न है तो उसको कम करिए, एक्सरसाइज करिए, एक्सरसाइज काफ़ी अच्छी होती है हमारी हेल्थ के लिए भी, हमारे जॉइंट्स और हड्डियों के लिए भी। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.